नमस्कार मैं साजिदा हाथुन बाला जी ओनलाइन क्लासेस में आपका फिर से स्वागत करते हैं बच्वाज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास फर्स्ट में अपना हिंदी फर्स्ट का चाप्टर फोर आधे वर्ण का ज्यान और सबसे पहला टॉपिक है हमारा सहिवत वेंजन 2 संयुक्त वेंजन क्या होते हैं जब एक आधा व्येंजन और एक कंप्लीट वेंजन आपस में जुड़कर एक नया व्येंजन बनाते हैं यह चक्वाले ज Infragest यह दोनों मिलकर चत्रे वाला यहां पर बना रहे हैं यहां पर आधा तॉ और यहां पर आधा त आपस में मिलकर बना रहे हैं तर जैसे पत्र और तृशूर ज, आधा ज और इयां यह दोनों आपस में जब मिलते हैं ये दो वेनजन तो ये क्या बनाते हैं गयां तो गयां भी कंतने हैं जैसे यच्यूदा कर below गयानी यानि अब यहां पर आप देखिए श आधा श और यह दोनों मिलकर बना रहे हैं श्रा तो जिससे बन जाता है श्रमण और श्रमिक इसमें जो श्र है यह सहीं उत्वेंजन है यहां का भिश्र सहीं उत्वेंजन है अब हमारा दूसरा टॉपिक आता है द्वित्व वेंजन द्वित्व वेंजन क्या होता है इसमें दो सेम सेम वेंजन जब आपस में मिलते हैं उसमें भी एक वर्ण आपका आधा होना चाहिए और एक वर्ण आपका कम्प्लीट होना चाहिए तो जब दो सेम सेम वेंजन आपस में जुड़ते हैं तो वहाँ पर होता है द्वित्वे वेंजन जैसे कि मक्का इसमें आधा का पूरा का एक साथ रहे तो यह द्वित्वे वेंजन है चक्का तो यहाँ पर भी यह द्वित्वे वेंजन है इसी तरह यह कोई भी वेंजन हो सकते हैं जैसे तता, पत्ता, क भी कर सकते हो या दिल्ली भी कर सकते हो क्योंकि उसमें भी आधाला और पूराला एक साथ आएगा अब हमारा थर्ड टॉपिक है यहां पर संयु ताक्षर तो जैसे कि हम लोगों ने द्वित्व वेंजन में पढ़ा था कि उसमें दो वेंजन जो होते हैं सेम सेम होते हैं तो इसमें उसके जस्ट अपोजिट दो वेंजन तो होते हैं लेकिन यह दोनों अलग-अलग होते हैं एक दूसरे से जैसे यहां पर आप देख सकते हो आधाचा और पूराचा तो यह मिलके क्या बना दिये गुच्छा मच्छर तो जब आपको ऐसे वेंजन एक साथ दिखें ज इसी तरह क और ख यहां पर आपका क आधा है और ख कंप्लीट है तो क्या बन जाएगा मक्खी और मक्खन तो ऐसे वर्ण आपको कहीं भी दिख सकते हैं तो वो क्या कहलेंगे सही अब दाक्षर कहलेंगे अब आता है हमारा अगला टॉपिक रेफ र इसकी जो मात्र होती है य और इसमें जिसके भी ऊपर ये वर्ण जिसके भी ऊपर ये रेफ र लगा होता है वो कंप्लीट होता है तो यहां पर प के ऊपर रेफ र लगा है तो र आपका आधा होगा और प आपका कंप्लीट होगा और इसमें जो र होता है उसको हम लोग बिफोर पढ़ते हैं यानि पहले इसका उच्चारण हमारे वर्णे से, जो हमारा complete वर्ण होता है, उससे पहले होता है, जैसे सर प के उपर रेफ रह, यानि सर प, रह पहले आएगा प बात में, इसी तरह यहां पे द रह पहले आएगा, तो दर प रह दर पन, अब आता है हमारा last topic, पदेन रह, पदेन र इसमें जिस भी वर्ण में या जिस भी वेंजन में पदेन र लगा होता है वो वर्ण आधा होता है और र कम्प्लीट होता है जैसे कि द में यहां पर र लगा हुआ है पदेन र तो यह द जो होगा वो हमारा आधा वर्ण होगा और र जो होगा वो हमारा कम्प्लीट वर्ण हो आधा है और र हमारा complete है तो यहां पर पढ़ लेंगे च चाके उपर अंकिविंदी द में पदेन र तो चंदर यानी चंदर यहां पर और उसमें पदेन र यानी टर यानी र का उचर और बाद में हो रहा है और क तो क्या बन गया यह तो इस तरह से बच्चो हमारा यह में घंकि।